जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, अभी तक जितनी भी आपकी शिफ्ट हो चुकी है उन सभी शिफ्ट में जैसा भी पेपर आया, जैसे भी क्वेश्चंस आए, जैसा आपको पढ़ाया वैसे क्वेश्चंस आए। जो मैंने सोचा कि हाँ ये ये आ सकता है हिंदी, GK, जीएस, Reasoning और मैथ में, वैसा ही आया साथियों। इतना मुझे भी नहीं पता था कि लगभग लगभग साथियों 80% तक पेपर वैसा ही आ जाएगा जितना मैंने आपको साथियों पढ़ाया है। तो कुल मिला के साथियों अभी तक जितने भी शिफ्ट हुई हैं उन सभी शिफ्ट पर आधारित एक तरीके से उनके प्रश्नों को देखा गया है और अब ये साथियों एनालिसिस किया है कि अब आने वाली शिफ्ट में, यानी कि आपकी जो आने वाला पेपर है, आपका जो आगामी शिफ्ट है, उसमें कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, वो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने जा रहे हैं। तो साथियों अगर आपका अभी तक पेपर नहीं हुआ है और कुछ घंटे पहले अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो यहां पर मैं आपको हिंदी कराऊंगा सैंतीस सवाल, अड़तीस सवाल कराऊंगा आपको सामान्य ज्ञान यूपी GK के और Reasoning के कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट बताऊंगा, मैथ के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराऊंगा। इन सभी अगर क्वेश्चंस को आप करके चले जाते हैं तो मेरा मानना है, ये दावा है साथियों मेरा कि अब आपकी जो भी शिफ्ट होगी बहुत प्यारा आपका पेपर गुजरेगा। आप कहोगे ये तो भाई ऐसा लग रहा है कि अदनान ने ही पेपर बनाया है, ठीक है ना। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, देखिए इतने सालों से पढ़ा रहा हूं तो अब अंदाजा लग गया है, ठीक है, अब अंदाजा लग गया है कि एग्जामिनर कहां तक जा सकता है और कैसे कैसे आपसे सवाल पूछे जा सकते हैं। मैंने जो आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आया है वो मैंने एक बार नहीं, वो मैंने दसियों बार कराया अपनी क्लासेस में, ठीक है ना। खैर कुल मिला के साथियों आपने भी देखा होगा पेपर कैसा आ रहा है और जो बच्चे लगातार जुड़े हुए हैं उनको मालूम पड़ गया होगा कि हाँ भाई पेपर तो अच्छा आ रहा है, मॉडल पेपर दमदार होते हैं साथियों Target Selection के। खैर आप साथियों इन क्वेश्चंस को देखिएगा, लगभग 40 से 50 मिनट की आपकी क्लास रहेगी, बिल्कुल डट कर आपको बैठे रहना अगर आप एग्जाम को निकालना चाहते हैं। तो पहला सवाल है आपकी स्क्रीन पर कि यशोदा में प्रयुक्त संधि का नाम बताइए। यानी कि अगर बात करते हैं साथियों यशोदा की, अगर हम बात करते हैं कि यशोदा में संधि कौन सी है तो मैं कहूंगा साथियों यहां पर विसर्ग संधि है। अगर इसका संधि विच्छेद करेंगे साथियों तो क्या बन जाएगा, यशा दंधा बन जाएगा। तो ये भी आपसे साथियों यहां पर जो है ना वो पूछा जा सकता है। चलिए भाई अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका सही जवाब क्या होगा। कुर्सी पर मास्टर जी बैठे, इस वाक्य में साथियों कुर्सी शब्द में किस कारक है। देखिए यहां पर अगर बात करते हैं हम लोग क्या कि कुर्सी पर, अब मैं आपको बताता हूं अगर कोई वाक्य आपके सामने आए और आपसे पूछा जाए साथियों कारक यहां पर क्या होगा, तो मैं आपको बता देता हूं कि अगर उसमें वहां पर क्या पर लिखा हो तो हमेशा आपको क्या लगाना है, अधिकरण कारक लगाना है। या अगर साथियों में लिखा हो तब भी आपको क्या लगाना है, अधिकरण कारक लगाना है। लेकिन अगर साथियों उस वाक्य में का लिखा हो, की लिखा हो और आपसे कारक पूछे तो संबंध कारक लगा देना है, ठीक है ना। अगर साथियों के लिए लिखा हो तो आपको कौन सा कारक लगाना है, संप्रदान कारक। और अगर से वहां पर लिखा हो साथियों अलगा आ, मिलन के लिए, अलगाव के लिए नहीं, अगर मिलन के लिए साथियों से लिखा हो तो आपको करण कारक लगाना है। ये बात आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला सवाल देखिए कि बहुव्रीहि समास का इसमें से कौन सा उदाहरण है साथियों, मुझे बता दीजिए आपका राइट आंसर क्या हो सकता है।
बहुव्रीहि समास का उदाहरण क्या पंचवटी होगा, करोड़पति होगा, चतुर्भुज होगा साथियों, या चरण कमल होगा। देखिए अब मैं यहां पर अगर बात बताऊं ना, चतुर्भुज शब्द की अगर बात करें तो इसमें साथियों बहुव्रीहि समास भी है और इसमें एक तरीके से साथियों द्विगु समास भी है। तो मैं कहूंगा ये ऑप्शन नंबर सी वाला शब्द जो है यहां पर आपका बहुव्रीहि समास हो जाएगा और यही आपका राइट आंसर हो जाता है। तिलक किस प्रकार का शब्द है, अगर बात करते हैं तिलक शब्द की तो ये एक तत्सम शब्द है। कैसा शब्द है साथियों? तत्सम शब्द है। ये सभी सवाल साथियों आपको ध्यान रखना है, आपको याद रखना है। सैंतीस के सैंतीस जैसे आपके एग्जाम में लगभग लगभग सवाल आएंगे वैसे साथियों मैं सवालों को करवा रहा हूं। देखिए अंडे का शहजादा, इसका मतलब क्या होता है? तो अंडे का शहजादा जिसको कोई अनुभव नहीं होता है, यानी कि जो अनुभवहीन व्यक्ति होता है, जिसको कोई एक्सपीरियंस नहीं होता है। अंडे जो अभी मान लीजिए अंडे से निकला है, उसको क्या पता दुनियादारी, उसको क्या पता, उसको कुछ नहीं पता। तो अनुभव जिसके पास नहीं है बिल्कुल भी, उसको अनुभवहीन कहा जाता है और उसको ही अंडे का शहजादा कहा जाता है। यह सवाल आपसे बहुत पूछा जाता है कि प्रत्युत्पन्नति, इसका मतलब क्या होता है? प्रत्युत्पन्नति इसका मतलब होता है साथियों उत्तर ना देने की क्षमता नहीं, जो फिर से उत्पन्न हुआ हो नहीं, जिसकी बुद्धि में नई नई बात उत्पन्न होती है नहीं साथियों, जो तत्काल सोचकर उत्तर दे सकता है उसको क्या कहा जाता है? प्रत्युत्पन्नमति कहा जाता है। ये आप सभी लोग यहां पर याद रखेंगे। उसके बाद देखिए हाड़ौती बोली है, क्या हाड़ौती बोली कहां पर साथियों बोली जाती है, कहां की बोली है? तो ये पूर्वी राजस्थानी की बोली है। उसके बाद देखिए प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? ये सवाल आपसे साथियों बहुत पूछा जाता है, बार बार ये सवाल आपसे पूछा जाता है, मुझे बताइए। देखिए अगर मंगल सूत्र की बात करते हैं तो ये मुंशी प्रेमचंद्र का एक उपन्यास है और कैसा एक उपन्यास है? अधूरा उपन्यास है, आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके अलावा अगर बात करते हैं साथियों सेवा सदन किसका, ठीक है ना, सेवा सदन के कौन है? तो सेवा सदन के भी साथियों लेखक कौन है? मुंशी प्रेमचंद्र है। उसके अलावा अगर बात करते हैं साथियों रंगभूमि आपसे बहुत पूछा जाता है, तो अगर सेवा सदन पूछा जाए या रंगभूमि पूछा जाए या कायाकल्प है, निर्मला है, गबन गोदान है, कर्मभूमि है, प्रेमाशय है, ये सभी साथियों मुंशी प्रेमचंद्र की ही रचनाएं हैं। उसके बाद देखिए लालटेन शब्द इनमें से किस वर्ग के अंतर्गत आता है मुझे बताइए। तो लालटेन शब्द की जब हम बात करते हैं ये एक विदेश शब्द है। ये कैसा शब्द है साथियों? ये एक विदेश शब्द है। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। पानी पीकर जात पूछना, इसका मतलब क्या होता है? मैं आपको कई बार करवा चुका हूं। पानी पीकर जात पूछना, काम निकलने के बाद सोचने को ही कहा जाता है पानी पीकर जात पूछना। उसके बाद देखिए साथियों नेक्स्ट नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन को देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर क्या हो सकता है, बताइए। देखिए कहा जा रहा है कि वाक्यों का वर्गीकरण कितने प्रकार से होता है? तो मैं कह सकता हूं क्या, मैं कह सकता हूं वाक्यों का वर्गीकरण दो प्रकार से होता है। एक तो अर्ध अर्थ के आधार पर वाक्य का वर्गीकरण कर सकते हैं और एक रचना के आधार पर साथियों वाक्य का वर्गीकरण कर सकते हैं, ठीक है ना। यानी कि अगर रचना के आधार पर वाक्य का वर्गीकरण करें ना तो कि वो वाक्य कैसा है, सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्रित वाक्य है। या अगर अर्थ के आधार पर उस वाक्य का वर्गीकरण करें ना तो उसमें यह देखना हो कि प्रश्नवाच्य है या निषेधक वाच्य वाचक वाक्य है। खैर वो तो बात की बात है। आप लोग दो बातें ध्यान रखें कि वाक्यों का वर्गीकरण दो प्रकार से हो सकता है, एक रचना के आधार पर, एक अर्थ के आधार पर। अगला सवाल देखिए कि भावयुक्त शुद्ध अनुवाद बताइए।
इसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है कि I was overjoyed, I was overjoyed का मतलब क्या होता है? मैं उल्लसित हूं था, नहीं, खुशी से ऊपर था, नहीं, मेरा दिल बाग बाग हो गया, ये मैं कह सकता हूं I was overjoyed यानी कि मेरा दिल बाग बाग हो गया। पावन का साथियों संधि विच्छेद क्या हो सकता है, देखिए और मुझे बताइए राइट आंसर आपका क्या होगा, बताइए। देखिए अगर बात करें पौधन अन हो जाएगा, मैं कहूंगा बिल्कुल। संधि कौन सी हो जाएगी, अयादि संधि हो जाएगी, तो जिनका आंसर सी था मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट था। उसके बाद देखिए शुद्ध शब्द मता मुझे बताइए, इसमें से शुद्ध शब्द कौन सा है बताइए। साथियों देखिए अगर आप इस वीडियो को अपने एग्जाम से चंद घंटे पहले देख रहे हैं, ठीक है, तो मैं कहूंगा साथियों मैं आपको दो तरीके की पीडीएफ दे रहा हूं। उन पीडीएफ को आप साथियों सरसरी निगाहों से एक बार चले जाएंगे देखकर अपने एग्जाम हॉल में, तो मेरा मानना है कि आपका तकरीबन तकरीबन पैंसठ से सत्तर परसेंट पेपर साथियों बहुत आराम से फंसेगा। ये पीडीएफ आप कैसे ले सकते हैं साथियों मैं आपको बता देता हूं। देखिए एक तो 2018 से लेकर UP Police Constable का 2024 तक जो भी पेपर हुए हैं उसकी आपको दिया जाएगा, हल सहित सॉल्यूशन के साथ दिया जाएगा। और जैसे साथियों पेपर अभी तक आए हैं उस पर आधारित 10 मॉडल पेपर आपको दिए जा रहे हैं, ठीक है ना। तो इन मॉडल पेपर को अगर आप कर लेंगे और इनको सरसरी निगाहों से देखकर चले जाएंगे तो इतना स्कोर आप बहुत आराम से कर डालेंगे। दोनों पीडीएफ आपको सिर्फ और सिर्फ पैंतालीस रुपए में दी जा रही हैं। इन दोनों पीडीएफ को कैसे लग सकते, ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक है व्हाट्सएप पर पीडीएफ प्राप्त करने का। जब आप उस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आप हमारे व्हाट्सएप पर आ जाएंगे, वहां पर आपको एक क्यूआर कोड दिया जाएगा। क्यूआर कोड पर आप 45 का पेमेंट करके स्क्रीनशॉट देते हैं तो पीडीएफ आपको साथियों भेज दी जाएगी, ठीक है ना। तो एग्जाम से पहले पहले साथियों ये काम अवश्य आप कर लेना। अब देखिए शुद्ध शब्द मुझे बताइए कौन सा यहां पर शुद्ध शब्द है। देखिए गंगा जल ऐसे थोड़ी ना लिखा जाता है, ठीक है ना। लेकिन अगर बात करते बेबुनियाद क्या साथियों होगा, मैं कहूंगा बड़ा सा हम लोग ऐसे ही लिखते हैं, यानी कि बीच में योजक चिन्ह आता है, तो मैं कहूंगा ये आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि निम्नलिखित में से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, मुझे बताइए। अकर्मक क्रिया की अगर बात करते हैं, पानी बरस रहा है, मैं गेहूं पिसवाता हूं, ये तो सकर्मक है, ये भी सकर्मक, मैं मोहन को रुला रहा हूं, ये भी है। मैं कहूंगा पानी बरस रहा है, यहां पर आपकी अकर्मक क्रिया होगी और यही आपको बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है मुझे बताइए। देखिए तीन तरह के, एक तो उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम ये लिखा हुआ है, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम। अब यहां पर मुझे पूछा जा रहा है, देखिए मैं आपको यहां पर सीधा सीधा बता देता हूं, अगर मैं शब्द यहां पर आता तो आप उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, या हम शब्द यहां पर आता तो आप उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, ठीक है ना। या अगर बात करते साथियों यहां पर तुम आता तो आप मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, ठीक है। या साथियों तुम लोग आ जाता, क्या तुम लोग आ जाता है तब भी यहां पर मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, या आप शब्द आ जाता तब भी आप मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, या साथियों यहां पर वह शब्द आ जाता तो आप अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम बताते।
तो यहां पर साथियों क्या है, अगर मुझे आता ना तब भी आप क्या बताते, उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम बताते, क्योंकि मैं कह लो, हम कह लो, मुझे कह लो, बात तो कहीं ना कहीं एक ही है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर बात करते हैं यहां पर मुझे किस प्रकार का सर्वनाम है, तो यह उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम है, जिनका आंसर यहां पर ए लगाया था, तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा अगर आपने इसका आंसर मुझसे पहले दिया था। उसके बाद देखिए साथियों अगले नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर क्या हो सकता है। देखिए कह रहे कि अर्थ के आधार पर शब्द के कितने प्रकार होते हैं। एक आपका होता है साथियों देखिए एकार्थी शब्द, एक होता है अनेकार्थी शब्द, और एक पर्यायवाची शब्द होते हैं, एक विलोम शब्द होते हैं। तो मैं कह सकता हूं अर्थ के आधार पर शब्द के चार प्रकार होते हैं, इसलिए आंसर जिनका है ऑप्शन नंबर बी, तो मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। शुद्ध वाक्य को चुनिए साथियों और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर क्या है, बताइए। देखिए आप शायद पटना के रहने वाले हैं, ठीक है ना, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, ठीक है, आप शायद पटना के रहने वाले हैं। यहां पर अगर बात करते हैं साथियों हम लोग शुद्ध आपका जो वाक्य लग रहा है आपको, देखिए जरा, सही तो है भाई, ये भी तो सही है ना। अच्छा ये और ये तो मुझे सेम लग रहा है। अच्छा यहां पर है लिखा हुआ, यहां पर है लिखा हुआ है, ठीक है, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर अगर बात करें, ये एक तरीके से कहीं ना कहीं ये सवाल पूछा जा रहा है, आप शायद पटना के रहने वाले हैं, तो मेरे हिसाब से यहां पर प्रश्नवाचक चिन्ह आना चाहिए। यहां पर प्रश्नवाचक चिन्ह नहीं है तो ये गलत हो जाएगा, लेकिन यहां प्रश्नवाचक चिन्ह आप देख रहे हैं तो मैं कहूंगा जो आपका शुद्ध वाक्य होगा वो ऑप्शन नंबर डी वाला हो, क्योंकि कहीं ना कहीं इसमें एक सवाल पूछा जा रहा है और जिसपे सवाल पूछा जाता है वहां पर आपका प्रश्नवाचक चिन्ह आता है। अघोष वर्ण इसमें से कौन सा है मुझे बताइए। तो सा की अगर बात करते हैं, ये आपका साथियों अघोष वर्ण हो जाएगा। एक ही समय में वर्तमान, इसके लिए एक शब्द अगर मैं आपसे कहूं तो आप किसका चयन करेंगे? आप करेंगे साथियों समसामयिक का चयन, यानी कि एक ही समय में वर्तमान, इसको क्या कहा जाता है? समसामयिक कहा जाता है। अगला सवाल देखिए साथियों, योगदान में कौन सा समास है मुझे बताइए। तो योगदान की अगर बात करते हैं यहां पर आपका तत्पुरुष समास हो जाएगा। कौन सा समास साथियों? तत्पुरुष समास हो जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि उच्छ्वास का संधि विच्छेद साथियों क्या होगा? तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं, उत धन श्वास इसका संधि विच्छेद हो जाएगा। आंसर जिनका ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल करेक्ट है। जो हर समय अपना मतलब साधता हो उसके लिए एक शब्द क्या होगा? तो उसको तो आप भी स्वार्थी कहते होगे। क्या कहते होगे? स्वार्थी कहते होगे। आंसर आपका बी के साथ जाएगा। बहिर्मुखी शब्द का उपसर्ग क्या है साथियों मुझे बताइए। देखिए बहिर की अगर बात करें ना तो हलंत वाला रा आएगा, ये आप लोग सिर्फ ध्यान रखेंगे, बस आपका आंसर हो जाएगा बहिर्मुखी का उपसर्ग होगा बहिर। अगला सवाल देखिए कि इनमें से कौन सा वाक्य मिश्र वाक्य नहीं है मुझे बताइए। तो मिश्र वाक्य नहीं है, अब अगर बात करें देखिए मिश्र वाक्य कहां कहां होता है, या तो अगर किसी वाक्य में साथियों क्या आ जाए, या अगर किसी वाक्य में साथियों के आ जाए, या अगर किसी वाक्य में साथियों क्यों के आ जाए तो वो आपका मिश्र वाक्य होता है। या किसी वाक्य में अगर मिले जुले शब्द आ जाए, जैसे अगर बात करते हैं ना साथियों, जैसे कि जब तब, ठीक है, यद्यपि तथापि, ऐसे करके। लेकिन अगर कहीं पर साथियों किंतु परंतु आ रहा है या वरन आ रहा है, वरन का मतलब ही किंतु ही होता है, ठीक है, तो वहां पर आपका संयुक्त वाक्य हो जाएगा। एक गोष्ठी हुई जिसमें अनेक वक्ता बोले, ठीक है, तो ये तो साथियों एक तरीके से अगर बात करते हैं एक गोष्ठी हुई, ठीक है, एक ऐसी गोष्ठी हुई जिसमें, ठीक है ना, तो ये भी कहीं ना कहीं मिश्र वाक्य है। एक ऐसी गोष्ठी हुई जिसमें, तो यहां पर जिसमें आ गया ना, तो मैं कह सकता हूं साथियों मिश्र वाक्य है। वह परिश्रमी ही नहीं वरन ईमानदार है। अब साथियों यहां पर मैं कह सकता हूं वह परिश्रम ही नहीं, ठीक है, बल्कि ईमानदार है, और बल्कि जहां पर आ जाता है साथियों वो क्या होता है, वो आपका संयुक्त वाक्य होता है। मैंने एक पुस्तक खरीदी जो नहीं है, मैंने एक ऐसी पुस्तक खरीदी जो नहीं, यहां पर मिश्रित शब्द आ रहे हैं, ये भी आपका मिश्र वाक्य हो जाएगा। ये वही बच्चा है जिसे बैल ने मारा, ठीक है ना, ये वही बच्चा है जिसे बैल ने मारा, यहां पर भी मिले जुले शब्द आ गए। तो मैं कहूंगा ऑप्शन नंबर बी वाला जो है वो एक संयुक्त वाक्य है, मिश्र वाक्य नहीं है। तो ये आपका बिल्कुल सही जवाब था। अगला सवाल देखिए, साहित्य जनता की चित्तवृत्तियों का संचित प्रतिबिंब है, ये उक्ति किसकी है? डायरेक्ट आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, तो ये रामचंद्र शुक्ल की उक्ति है, इतना आपको ध्यान रखना है। मर्यादा किस युग की प्रसिद्ध पत्रिका थी मुझे बताइए? तो ये द्विवेदी युग की साथियों एक प्रसिद्ध पत्रिका थी जिस पत्रिका का नाम था मर्यादा। उसके बाद देखिए साथियों के निम्नलिखित पंक्तियों को उनके रचनाकारों के साथ सुमेलित कीजिए। ये शानदार क्वेश्चन है साथियों, यहां से बहुत सारे सवाल आपके बनेंगे। देखिए अगर बात करते हैं भक्ति ही ज्ञान ही नहीं कछु भेदा, ठीक है ना, ये किसकी है? ये साथियों तुलसीदास की है। तो मैं कह सकता हूं ए का क्या हो जाएगा, ए का चार हो जाएगा। उसके अलावा अगर बात करते हैं हम राज्य के लिए, क्या साथियों हम राज्य लिए मरते हैं, ये किसने कहा था? मैथिली शरण गुप्त ने कहा था, यानी कि मैं कह सकता हूं बी का तीन हो जाएगा। उसके बाद लिखा हुआ है ये उपमान मैले हो गए। देखिए अगर ये सवाल आता है तो डायरेक्ट आएगा, रत्ती भर का इसमें चेंज नहीं होगा। ये उपमान मैले हो गए साथियों, तो अगर बात करते हैं ये आगे का है, यानी कि साथियों सी का क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। उसके बाद अगर बात करते हैं साथियों यहां पर कि बतरस लालच लाल की, ये किसका, ये बिहारी जी का, यानी कि डी का क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। यानी कि तैतालीस बारह कहां पर लिखा हुआ है, तैतालीस बारह आपका ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, तो यही आपका राइट आंसर है। आप देख रहे होंगे साथियों, क्या आप देख रहे होंगे कि गद्यांश की अगर बात करते हैं जो यूपी पुलिस में पूछा जा रहा है, वो आप देख रहे हो साथियों पढ़ाया हुआ आ रहा है, रत्ती भर का उसमें चेंजेस नहीं है, ठीक है ना। तो मैं कहूं मेरे द्वारा नहीं किसी और के द्वारा, और वो आपको भी पता होगा साथियों, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिल ही जाता है, ठीक है। क्योंकि अगर बात करते हैं गद्यांश बहुत एक तरीके से नॉर्मल आते हैं, बहुत हार्ड नहीं आते, लेकिन और सभी क्वेश्चन एक तरीके, क्योंकि एग्जामिनर जो होते हैं वो क्वेश्चन खुद थोड़ी ना बनाते हैं, वो खुद ही किताबों से ले लेते हैं, या जो उन्होंने पिछले पेपर कराए थे या जो बनाए थे वो वहां से ले लेते हैं। तो आपको जो पढ़ाया जाता है साथियों वहीं से पेपर आता है, उससे बाहर से नहीं आता है आपको, ठीक है। तो कुल मिला के अगर बात करें कृतज्ञ का विलोम क्या होता है, कृतज्ञ होता है, कृतज्ञ एहसान मानने वाला, कृतज्ञ एहसान ना मानने वाला। उसके बाद देखिए संकीर्ण का साथियों विलोम क्या हो सकता है मुझे बताइए, तो संकीर्ण का विलोम विलोम क्या हो सकता है, विकीर्ण हो सकता है। चलिए उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित शब्दों का पर्यायवाची, अब आपको साथियों पर्यायवाची बताना है, यानी कि मृगधर की अगर बात करते हैं तो ये तो चंद्रमा का पर्यायवाची है।
ये किसका पर्यायवाची है? चंद्रमा का पर्यायवाची है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर कि पराग का पर्यायवाची इसमें से आपसे पूछा जा रहा है। तो पराग की अगर बात करें साथियों, पराग क्या आता है? दूध आता है। इसका मतलब क्या होता है? सुगंध होता है, ठीक है, सुगंध होता है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए आपका राइट आंसर यहां पर क्या होगा कि नीचे दिए गए शब्द के लिए अर्थ व्यंजक चार चार विकल्प दिए गए हैं, सबसे ज्यादा उपयुक्त अर्थ व्यंजक वाला विकल्प चुनकर साथियों मुझे बताइए। अगर बात करते हैं साथियों क्या, देखिए गयंद का मतलब क्या होता है? तो गयंद का मतलब होता है बड़ा हाथी। क्या मतलब होता है? इसका मतलब होता है बड़ा हाथी। मूढ़ चेता, मूढ़ चेता का अगर आपसे पूछा जाए तो मूढ़ चेता का मतलब होता है साथियों मूर्ख। क्या इसका मतलब होता है? ठीक है ना, मूर्ख होता है। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि प्रायोगिक का मतलब क्या होता है साथियों मुझे बताइए। क्या आपसे पूछा जा रहा है? प्रायोगिक का मतलब आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर बात करें जिसका प्रयोग कई वस्तुओं के योग के लिए किया जाए उसको प्रायोगिक कहेंगे, नहीं। जिसका प्रयोग, जिसका पहले प्रयोग किया जा चुका हो उसको प्रायोगिक कहेंगे, मैं कहूंगा बिल्कुल सही। यानी कि इस सवाल का राइट आंसर आपका जाएगा बी के साथ। खिली हुई हवा आई फिरकी सी आई चल गई, इस पंक्ति में साथियों अलंकार मुझे बताइए क्या आपका अलंकार यहां पर हो सकता है? सी यहां पर आ गया है, मैं कहूंगा साथियों उपमा अलंकार यहां पर हो जाएगा। चलिए भाई उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि पापी मनुज की आज मुख से राम नाम निकालते हैं, यानी कि पापी मनुज की आज मुख से राम नाम निकालते हैं, इसमें अलंकार आपसे साथियों पूछा जा रहा है, मुझे बताइए। तो पापी मनुष्य उसके मुंह से साथियों राम नाम निकल रहा है, मैं कहूंगा यहां पर विरोध उत्पन्न हो रहा है, यानी कि विरोधाभास अलंकार यहां पर हो जाएगा। सिंपल सा प्रश्न है। शांत रस का स्थायी भाव क्या होगा? तो शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है साथियों? निर्वेद होता है, ठीक है ना, निर्वेद होता है। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अब उसके बाद देखिए अड़तीस सवाल, सैंतीस अड़तीस सवाल आपने देखे साथियों सामान्य उसके हिंदी के, आप सामान्य ज्ञान के साथियों अड़तीस सवाल आप लोग देखेंगे, इनके टोटल पचहत्तर प्रश्न हम लोग देखेंगे। और यहां पर देखिएगा, यहां से बहुत सारे सवाल आपको आपके एग्जाम में देखने को मिलेंगे सामान्य ज्ञान के। देखिए जलियांवाला बाग हादसे से कौन सा ब्रिगेडियर संबंध था? अगर आपसे पूछा जाए तो जनरल डायर आपको बता देना है। उसके बाद देखिए कि महाभारत का फारसी में अनुवाद किसने किया था? तो बदायूनी की अगर बात करते हैं, बदायूनी ने ही महाभारत का फारसी में अनुवाद किया था। हड़प्पा के लोग किसकी पूजा करते थे? तो हड़प्पा की अगर बात करें, हड़प्पा के लोग देवी मां की और पशुपति की साथियों पूजा करते थे। उसके बाद देखिए गांधी जी ने दांडी मार्च किसके लिए प्रारंभ किया था? तो इन्होंने साथियों ये नमक कर लगाने के लिए विरोध किया था, यानी कि नमक कर जो लगाया गया था इसके विरोध में ही साथियों गांधी जी के द्वारा दांडी मार्च को शुरू किया गया था। महमूद गजनी का प्रसिद्ध अंतिम अभियान किसके विरुद्ध था? तो ये सोमनाथ के विरुद्ध था साथियों। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। भारत के उपराष्ट्रपति पर अभियोग प्रस्ताव किसके द्वारा लाया जा सकता है? तो किसके द्वारा लाया जा सकता है? मैं कहूंगा राज्यसभा के द्वारा लाया जा सकता है। आंसर आपका सी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए भारतीय संविधान, देखिए समय आपके पास कम है और चीजें आपको ज्यादा ज्यादा पढ़ना है, यानी कि वो चीजें आपको पढ़ना है जो हूबहू आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। तो साथियों यहां पर आप लोग देखिएगा, अभी मैं आपको Reasoning के सवाल कराऊंगा जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, और मैथ के सवाल कराऊंगा इसी वीडियो में जो एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। तो साथियों अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो तुरंत साथियों वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि आपके सिलेक्शन में ये अहम भूमिका निभाएगा साथियों ये Target Selection. देखिए भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत अनुसूचित जातियों और अनुसूचित जनजातियों के लिए नौकरियों में आरक्षण का आरक्षण प्रदान किया गया है? अगर सवाल पूछा जाए तो अनुच्छेद 335 लगा देना, बस हो गया काम। उसके बाद देखिए किस राज्य विधानसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या है? तो किसकी बात चल रही है? अपने उत्तर प्रदेश की बात चल रही है, यानी कि उत्तर प्रदेश राज्य की विधानसभा में सदस्यों की संख्या जो है वो साथियों सर्वाधिकतम है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र महासभा ने किसे छिहत्तरवें महासभा अधिवेशन के लिए अध्यक्ष साथियों निर्वाचित किया है? तो किसको किया है साथियों? अब्दुल्ला शाहिद को किया है। आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर कि अस्थियों और दांतों में उपस्थित रासायनिक पदार्थ कौन सा है? तो कौन सा है साथियों? मैं कहूंगा C A three P O four two, यानी कि इसको साथियों एग्जाम में आपका ये ऐसे लिखकर आएगा, मैं आपको बता देता हूं, मैं आपको साथियों बता देता हूं साथियों ऐसे करके ये लिखकर आएगा। चलिए उसके बाद देखिए यहां पर अगर बात करते हैं साथियों न्यूक्लियोलस यानी कि केंद्रिका किसके अंतर्गत उपस्थित होती है? तो ये अगर बात करते हैं साथियों ये किसके अंतर्गत उप, किसके अंतर्गत उपस्थित होती है? तो न्यूक्लियस के अंतर्गत होती है। ये न्यूक्लियोलस है, क्या ये न्यूक्लियोलस है और ये साथियों न्यूक्लियस है। तो मैं कहूंगा आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। बेकिंग सोडा का रासायनिक नाम क्या है साथियों? तो बेकिंग सोडा की अगर बात करते हैं इसका रासायनिक नाम क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट ही इसका रासायनिक नाम है। मिस्ट्रल एक शीतल पवन है जो यहां की घाटी में चलती है, यानी कि कहां की घाटी में चलती है? मैं कहूंगा साथियों रोन की घाटी में चलती है। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। रेयान के निर्माण के लिए कच्चे माल के रूप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? तो सेल्यूलोज का प्रयोग किया जाता है। यह भी सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके एग्जाम में साथियों पूछा ही पूछा जाएगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है कि हाल ही में भारत के लिए संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सद्भावना राजदूत नियुक्त किया गया है। तो साथियों अगर बात करें किसको किया गया है तो दिया मिर्जा जी को किया गया है। राइट आंसर आपका ए हो जाता है। और किसे राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है ये आपसे साथियों यहां पर पूछा जा रहा है। तो अगर किसकी बात करें तो विजय सांपला की बात करें, मैं कहूंगा बिल्कुल विजय सांपला जी को ही राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उसके बाद अगर बात करते हैं भारतीय आयकर है, यानी कि अगर देखिए भारतीय आयकर जो है ना, इनकम टैक्स जो है ना, ये एक प्रत्यक्ष और समानुपातिक कर है, यानी कि आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि उपभोक्ता संतुलन में यह तभी कहा जाता है यदि क्या साथियों, यदि उसकी आय और व्यय बराबर हो।
या कुछ वस्तुओं के उपभोग के बिना ही अपनी आवश्यकताएं पूरी कर सकता हो, वह आय के नवीन स्रोत ढूंढ पाने में सक्षम हो, या अगर बात करें वह आय के एक नियत स्तर से अपनी आवश्यकताएं पूरी करने में सक्षम हो। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। फिर से एक बार देख लीजिए कि उपभोक्ता संतुलन में यह तभी कहा जाता है यदि, ठीक है ना, उपभोक्ता संतुलन में है। क्या उपभोक्ता संतुलन में है ये तभी कहा जाता है साथियों, अगर नहीं है तो ये नहीं कहा जाए, यानी कि उपभोक्ता अगर एक तरीके से संतुलन है तो कहा जाएगा कि हाँ भाई वो आय के एक नियत स्तर से अपनी आवश्यकताएं पूरी करने में सक्षम है। ये चीज आप समझ गए हैं ना, अगर समझ गए हैं तभी ये सवाल आपकी समझ में आएगा। उसके बाद देखिए भारत में वो कौन सा राज्य है जहां आलू की प्रति हेक्टेयर पैदावार सबसे ज्यादा होती है? तो मैं कहूंगा साथियों आलू की अगर प्रति हेक्टेयर पैदावार की जब हम बात करते हैं तो पश्चिम बंगाल साथियों सबसे पहले नंबर पर है। उसके बाद देखिए गुप्त काल की प्रसिद्ध महिला शासिका कौन है? तो प्रभावती इनका नाम है और गुप्त काल की ये प्रसिद्ध महिला शासिका थी प्रभावती इनका नाम है। उसके बाद देखिए वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण या महापरिनिर्वाण ये कहां पर प्राप्त किया था साथियों? तो पावापुरी में प्राप्त किया था, आप लोग ध्यान रखेंगे, पावा भी कह सकते हैं। अगला सवाल देखिए चांद बीबी किस राज्य से संबंधित थी? तो ये अहमदनगर से संबंधित थी। क्या चांद बीबी किस राज्य से संबंधित थी साथियों? अहमदनगर से संबंधित थी। और उसके बाद देखिए कि भारत का जो वृद्ध पुरुष है यानी कि grand old man of India है, ये किनको कहा जाता है? तो ये तो साथियों दादा भाई नौरोजी को कहा जाता है। इसलिए जिनका आंसर जो लोग भी यहां पर हैं ऑप्शन नंबर डी के साथ मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर है। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है, मृत्यु दंड के मामले में क्षमा देने का अधिकार किसको है? तो ये अधिकार साथियों सिर्फ ये पावर राष्ट्रपति के पास है कि अगर किसी को मृत्यु दंड की सजा सुनाई जाती है तो उसको क्षमा करने का अधिकार सिर्फ राष्ट्रपति के पास है। अगले नंबर का सवाल देखिए साथियों, भारत के उच्चतम न्यायालय की केंद्र और राज्यों के बीच विवाद का निपटारा की शक्ति किसके अंतर्गत है? यानी कि ये अगर बात करते हैं साथियों मौलिक अधिकारिता के अंतर्गत है। आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। चलिए उसके बाद देखिए अगला सवाल है साथियों, देखिए आप लोग साथियों बने रहिएगा। अगर आपने ठान लिया है कि हाँ भाई इस बार कुछ करना है, क्योंकि तैयारी आप बहुत समय से कर रहे हो, ठीक है, और ये वैकेंसी भी बहुत समय बाद आई है, तो अगर आप चाहते हैं कि इस बार वर्दी आपको मिले ही मिले, मतलब किसी भी तरीके से साम दाम दंड व भेद, बस गलत तरीके से नहीं, तो मैं कहूंगा साथियों दिन रात एक कर दीजिए, जितना आपको पढ़ना पड़े पढ़ लीजिए, आप इस जॉब को लेकर रहिए, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी कभी नहीं आपके सामने आएगी। इस लेवल की ये वैकेंसी आई है, साठ हजार यूपी में वैकेंसी नहीं आती है किसी भी एक, अगर बात करें भर्ती की, कोई भी वो वैकेंसी हो, यूपी ट्रिपल अस्सी निकाले वही पाँच छः सात हजार निकाल देगा, ठीक है, लेखपाल की भी वही पाँच छः सात आठ हजार निकाल देगा। इतने बड़े लेवल पर वैकेंसी नहीं आती है, तो मैं कह सकता हूं साथियों इसकी कट ऑफ बहुत कम जाएगी अदर वैकेंसी से।
मैं कंपैरिजन कर रहा हूं अदर, अरे भाई जिसकी मान लीजिए दस हजार वैकेंसी आई उसकी कट ऑफ कम जाएगी, या साठ हजार वैकेंसी आई इसकी कट ऑफ कम जाएगी। जाहिर सी बात है इसकी कट ऑफ कम जाएगी। वहां पर तो बहुत कंपटीशन होगा, वहां पर सभी लोगों में से सिर्फ उनको दस हजार लोगों को चुनना पड़ेगा, तो वो दस हजार टॉप लोगों को चुनेंगे, यहां पर साठ हजार लोगों को चुनना पड़ेगा। तो साथियों यहां पर आपका आसान है सिलेक्शन पाना, तो इसलिए पढ़ लीजिए। मैं आपको तरीका भी बताऊंगा साथियों वीडियो में क्या क्या आपको अब आपको करना है अंतिम समय में, ठीक है ना। चलिए देखिए, राज्यपाल यानी कि गवर्नर इनकी मंत्रिपरिषद की सलाह पर कब काम करेंगे, यानी कि राज्यपाल मंत्री परिषद की सलाह पर काम करेंगे तो कब काम करेंगे, जब विधानसभा को भंग करते समय ये काम करेंगे, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश किसके द्वारा उत्पन्न होता है, तो सूर्य में ऊष्मा और प्रकाश न्यूक्लियर अभिक्रिया के द्वारा उत्पन्न होता है। ये क्वेश्चन साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में साथियों आ सकता है। अगला सवाल देखिए कि एक प्राकृतिक परिघटना जो प्रदूषण के कारण हानिकारक बन जाती है उसको क्या कहा जाता है, उसको ग्रीन हाउस प्रभाव कहा जाता है, यानी कि उसको पादप ग्रह प्रभाव भी हम लोग कह सकते हैं। तो जो लोग भी यहां पर हैं ऑप्शन नंबर सी के साथ मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट है। अपघटकों में शामिल हैं, तो अपघटकों में साथियों क्या क्या शामिल है, जीवाणु हैं, ठीक है ना, कवक हैं जिनको फंगी कहा जाता है, बैक्टीरियाज हैं। तो मैं कहूंगा राइट आंसर आपका जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए प्रकाश, क्या साथियों प्रकाश भीरुता किसकी कमी के कारण होती है, तो ये तो विटामिन बी टू की कमी के कारण होती है। सवाल अगर आपसे पूछा जाए तो विटामिन बी टू आपको लगा देना है, प्रकाश भीरुता। उसके बाद देखिए वह लवण जो जलीय अमोनिया विलयन में घुल जाता है उस लवण का साथियों क्या नाम है, तो सी यू ओ एच टू है, ये भी आप लोग यहां पर याद रखेंगे। उसके बाद अगर बात करते हैं साथियों हाल ही में सुर्खियों में आया वाना क्राई ये है, तो ये एक कंप्यूटर का वायरस है। क्या है साथियों, ये एक कंप्यूटर का वायरस है, इसलिए सही जवाब आपका जाएगा बी के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा यंत्र विद्युत यानी कि बिजली उत्पादित करता है, तो अगर बात करते हैं कौन सा यंत्र विद्युत यानी कि बिजली उत्पादित करता है, तो मैं कहूंगा डायनेमो करता है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अगला सवाल देखिए, यहां पर आपसे पूछा जा रहा है कि भ्रंशन का मुख्य कारण क्या है, बताइए। तो तनाव है साथियों, आंसर आपका ए हो जाता है। तमिलनाडु में स्थित थर्मल पावर प्लांट, ठीक है ना, अगर बात करते हैं साथियों, ये अगर बात करें साथियों नेवेली में है। कहां पर है साथियों, तमिलनाडु में स्थित थर्मल पावर प्लांट, ये क्या है, ये नेवेली है एक तरीके से, ठीक है ना। चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें तमिलनाडु के नेवेली में भी स्थित है और उसका पूरा नाम क्या है, तो नेवेली थर, थर्मल पावर प्लांट है। तो ये दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। उसके बाद देखिए किस राज्य में वनों का सर्वोच्च प्रतिशत है, अगर बात करते हैं किस राज्य में, तो आप सिंपल सा बता देंगे साथियों। यहां पर अगर बात करते हैं उत्तर प्रदेश, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश या असम, तो मिजोरम साथियों इसका राइट आंसर हो जाएगा।
उसके बाद देखिए अगला सवाल है कि धर्म के बारे में ये किसने कहा कि ये जनता की अफीम है? तो ये जनता की अफीम है, ये बात किसने कहा साथियों? धर्म जनता की अफीम है, क्या कि ये मार्क्स ने कहा था। किसने कहा था साथियों? मार्क्स ने कहा था, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। अगला सवाल देखिए, तो अब आपके सामने साथियों क्या यहां पर अगर बात करते हैं Reasoning के एकदम टॉप लेवल के क्वेश्चन साथियों स्टार्ट हो चुके हैं, तो इन सभी क्वेश्चंस को एक बार देखिएगा और स्कोर देखिएगा, और मैं कहूंगा यहां से आपके बहुत सारे क्वेश्चंस आपको आपके रियल एग्जाम में साथियों देखने को मिलेंगे। तो बहुत ध्यान से आप लोग इन सभी सवालों को एक तरीके से क्या करेंगे, वॉच करेंगे। चलिए, तो पहला सवाल है साथियों आपकी स्क्रीन पर, और जिस लोग जिन्होंने भी साथियों वीडियो को लाइक ना किया हो, अगर या भी अगर बात करें साथियों वीडियो को शेयर ना किया हो, तो तुरंत साथियों वीडियो को भी एक बार लाइक कर दीजिए और इसे को भी साथियों शेयर कर दीजिए और बता दीजिए कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका क्या होगा। यहां पर अगर बात करें कहा गया है, मैं आपको समझा देता हूं, थोड़ा इसको जूम करना पड़ेगा मुझे, ठीक है। देखिए चलिए, अब मैंने साथियों इसको क्या किया, अब मैंने इसको यहां पर जूम कर लिया। अब आप इसको देखिए और बताइए, इसमें कुछ नहीं है। इसमें साथियों ये है सिर्फ, क्या इसमें है, इसमें अगर ये है साथियों कि इस आकृति से अगर ये आकृति बनाई गई है तो इस आकृति से यहां पर जो आकृति बनाई जाएगी वो कैसी बनाई जाएगी। आप यहां पर देखिए कि ये आकृति और ये आकृति थोड़ा सा सेम है, बस ये वर्ग है, एक के ऊपर एक रखा गया है, इसको अगली आकृति में क्या कर दिया, एक वर्ग के अंदर वर्ग कर दिया। उसी प्रकार यहां पर एक सर्किल के ऊपर एक सर्किल रखा है, तो यहां पर क्या कर देंगे, मैं कह सकता हूं साथियों, मैं कह सकता हूं कि एक सर्किल के अंदर एक सर्किल कर देंगे। तो ऐसा कहां पर आपको दिख रहा है, ऐसा ऑप्शन नंबर ए में आपको दिख रहा है। ऑप्शन नंबर ए अब कहां पर लिखा है, अब ये ना लगा दीजिएगा भाई साहब ये वाला, ये गलत है, इसमें ये वाला चयन हो जाएगा। ए कहां पर लिखा है, यहां पर लिखा है, तो आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिए चलिए तो अब साथियों यहां पर अगर बात करें, अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, इस सवाल को देखिए साथियों और मुझे बताइए कि आपका सही जवाब यहां पर किस ऑप्शन के साथ जाएगा। देखिए कि उस विकल्प का चयन कीजिए जो तीसरे, कुछ नहीं इसमें कुछ पढ़ना भी नहीं है ऊपर वाले को, क्या लिखा हुआ है, कांच का संबंध जैसे पारदर्शी से है वैसे लकड़ी का संबंध किससे होगा। अरे कांच होता है पारदर्शी, आर पार का देख सकते हो, लेकिन लकड़ी अपारदर्शी होती है। तो अपारदर्शी कहां पर लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है। कहने के एक कूट भाषा में I N D I G E N C को D N I E G I E C N लिखा जाता है, तो I N D I R E C T C को क्या लिखा जाएगा। कितना सिंपल सा सवाल है, बस आपको लॉजिक पहचानना है। अगर आप लॉजिक पहचान गए तो दुनिया का हर क्वेश्चन साथियों आप बहुत आराम से कटा लेंगे। देखिए यहां पर अगर बात करें साथियों, जो शुरू के तीन लेटर है ना, वो शुरू के तीन लेटर यहां पर आप देखिए जरा, ठीक है, ये जो आप शुरू के तीन लेटर हैं जी ई एन, यहां पर क्या बना दिया गया है साथियों, अगर बात करें उसके बाद देखिए साथियों यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, इतनी बात देखिए, इतनी बात आप लोग समझ गए, पहला वाला पॉइंट आप समझ गए। उसके बाद देखिए आई जी ई, तो यहाँ पर लिखा होना चाहिए ई जी आई, ये लिखा हुआ है साथियों ई जी आई। उसके बाद अगर बात करें एन सी ई को क्या लिखा गया है, ई सी एन लिखा गया है, तो यहाँ पर ई सी एन लिखा गया है। तो अब यहाँ पर अगर बात करें, देखिए तीन तीन टुकड़े बना लीजिए, एक ये टुकड़ा, एक ये टुकड़ा और एक ये टुकड़ा। अगर इस वाले टुकड़े की बात करें I N D लिखा हुआ है ना, यानी कि डी एन आई लिखा होगा, ठीक है। इसकी अगर बात करें I R E लिखा हुआ है तो ई आर आई लिखा होगा। इसकी अगर बात करें सी टी एस की तो एस टी सी लिखा होगा, एस टी सी लिखा हुआ है। तो ऐसा कहां पर लिखा हुआ है, D N I E R E S T C. तो ऐसा साथियों डी एन आई आ, मतलब R I S T C कहां पर लिखा हुआ, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, तो यही आपका क्या होगा, बिल्कुल सही जवाब होगा। उसके बाद देखिए अगला सवाल है साथियों आपकी स्क्रीन पर देखिए, देखिए सभी सवाल एक एक सवाल ये समझ लीजिए चुनिंदा आपके लिए लेकर आया हूं, चुनिंदा जो इस बार जैसा एग्जाम आपका आ रहा है, जितनी शिफ्ट गुजर चुकी हैं उन पर आधारित अब आपसे कौन से सवालात पूछे जा सकते हैं, कौन से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं साथियों, विश्लेषण के बाद ये क्लास मैंने आपके लिए बनाई है। देखिए स्पेशल क्लास है। कहने के साथियों पैनी का घर पश्चिम मुखी है, बहुत ध्यान से देखिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है साथियों। देखिए पश्चिम मुखी यानी कि मान लीजिए इसका जो गेट है, मान लीजिए इसका इसका ये मकान है, ठीक है ना, इसका ये मकान है और इसका गेट जो है वो साथियों पश्चिम की तरफ खुलता है, पश्चिम मुखी इसका दरवाजा है। कहने कि उसके घर में प्रवेश करने पर, इसके घर में साथियों आपने प्रवेश किया और कहने के किचन को दाहिनी तरफ पाएंगे आप, यानी कि किचन कहीं यहां पर है, किचन कहीं यहां पर है, तो कहने के प्रवेश द्वार के संदर्भ में किचन किस दिशा में, अरे भाई किचन इस दिशा में है और ये दिशा क्या होती है, दक्षिण दिशा होती है। तो क्या कहीं पर दक्षिण लिखा हुआ है, मैं कहूंगा बिल्कुल लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, तो यही क्या होगा, यही आपका साथियों बिल्कुल सही जवाब हो जा सकता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है साथियों आपकी स्क्रीन पर। ये क्वेश्चन की अगर बात करते हैं साथियों बहुत शानदार है एक तरीके से ये क्वेश्चन, बस इसको आपको समझना आना चाहिए। क्या समझना आना चाहिए, बस समझ गए तो हो गया काम। लिखा हुआ है नीचे दिए गए चित्र में समुच्चय यू, ये समुच्चय जो है ना, ये समुच्चय पूरा यू है, इससे कोई मतलब ही नहीं है। कहने के सर्वसमावेशी समुच्चय और समुच्चय एल एम एन, ठीक है ना, एल एम एन क्रमशः, यानी कि एल की अगर बात करते हैं साथियों, यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं, यहाँ पर जो एल लिखा है ना, एल एल के बारे में कहा गया है कि एल इतिहास है, तो एल किधर गया भाई साहब, एल ये है, यानी कि ये क्या हो जाएगा, ये आपका इतिहास हो जाएगा। उसके बाद कह रहे हैं कि एम की अगर बात करें, यानी कि एम में जो नंबर है ना वो क्या है, वो भूगोल है, यानी कि एम वाले जो है साथियों वो क्या हो जाएंगे, वो एक तरीके से यहाँ पर भूगोल हो जाएंगे। उसके बाद अगर बात करते हैं साथियों एन की बात करें तो ये भाषा से संबंधित है, यानी कि एन यहाँ पर आ, ये है ना, ये भाषा से संबंधित है। तो अब देखिए जरा पूछा क्या जा रहा है, यहां पर कह रहे हैं कि दिए हुए आंकड़ों के आधार पर उन छात्रों की कुल संख्या कितनी होगी जो भाषा और भूगोल पढ़ रहे हैं लेकिन इतिहास नहीं पढ़ रहे हैं, यानी कि इतिहास नहीं पढ़ रहे हैं तो इसको तो भूल जाइए, इसको एक तरीके से कट कर लीजिए। आपसे पूछा यह जा रहा है जो भाषा पढ़ रहे हैं, भाषा साथियों इतने लोग पढ़ रहे हैं इसे और भूगोल इतने लोग पढ़ रहे हैं, तो मैं कहूंगा एक ऐसा नंबर जो भाषा के अंतर्गत भी आए और भूगोल के अंतर्गत भी आए वो साथियों नंबर होगा नौ। यही नहीं नौ नंबर है वो भूगोल भी पढ़ रहा है और साथियों भाषा भी पढ़ रहा है, तो नौ आपका राइट आंसर हो जाएगा। देखिए क्या नौ कहीं पर लिखा हुआ है, तो मैं कहूंगा बिल्कुल लिखा हुआ है, ऑप्शन नंबर ए में लिखा हुआ है, तो यही आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए साथियों नेक्स्ट नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए कि आपका राइट आंसर यहां पर साथियों किस ऑप्शन के साथ जाएगा। देखिए चलिए देखिए यहां पर अगर साथियों हम लोग बात करते हैं, कथन आपके सामने है और निष्कर्ष आपके सामने, ऐसे भी सवाल आपसे एग्जाम में आपके पूछे जा रहे हैं। तो कथन की अगर बात करते हैं, कथन में क्या क्या कहा गया है देखिए, कह रहे हैं कि सभी पेन जूते हैं, तो मान लेते हैं साथियों ये आपके क्या हो जाएंगे, ये आपके पेन हो जाएंगे। और कहा जा रहा है कि सभी के सभी पेन क्या है, एक तरीके से जूते हैं, तो सभी के सभी पेन हमने जूते बना लिए। उसके बाद कह रहे हैं कि सभी जूते दीवार हैं, तो मान लेते हैं साथियों क्या सभी जूते क्या हैं, सभी जूते दीवार हैं। अब निष्कर्ष को पढ़िए और मुझे बताइए कि कौन कौन से निष्कर्ष सही हैं, कौन कौन से निष्कर्ष गलत हैं, ठीक है ना। तो सभी पेन दीवार हैं, देखिए ये सभी पेन जो है ना, ये सभी पेन ये दीवार के ही तो अंतर्गत हैं, दीवार के ही तो अंदर हैं, तो मैं कह सकता हूं बिल्कुल सभी पेन दीवार हैं। कुछ दीवार पेन है, देखिए कहा जा रहा है साथियों कुछ दीवार पेन है, अगर मान लेते हैं साथियों इत, इतनी दीवार, इतनी, ये भी तो दीवार भी है, ये भी तो दीवार है, ये सब दीवार है, कह सकते इतनी दीवार पेन है, तो मैं कह सकता हूं कुछ दीवार पेन है, ठीक है, तो ये भी आपका सही हो जाएगा। सभी दीवार पेन है, सभी दीवार पेन कैसे हो सकती है, इतनी जो दीवार है पेन कहां है, इतनी दीवार पेन है, इतनी दीवार पेन नहीं है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। सभी दीवार जूते हैं, सभी दीवार जूते कैसे हैं भाई, इतनी दीवारें जूते हैं, ये दीवारें जूते थोड़ी ना है, तो ये भी आपका गलत हो जाएगा। मैं कहूंगा एक और दो आपका बिल्कुल सही, और ऐसा कहां पर लिखा हुआ है, ऐसा आपका ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है, तो यही आपका सही जवाब है। अब यहां पर कथन है साथियों, और उसके बाद साथियों यहां पर अगर बात करते हैं आपके सामने निष्कर्ष है, तो कथनों को आपको देखना है, निष्कर्ष को आपको देखना है। कथन पहले पढ़ लीजिए साथियों। देखिए यहां पर आपसे क्या कहा जा रहा है, आप लोग देखिएगा साथियों, यहां पर आपसे कहा जा रहा है कि क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष क्या कहते हैं, इनका कहना है कि जिन लोगों का साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू किया जाएगा वो पूर्व भारतीय विकेट कीपर हैं, यानी कि जिनका इंटरव्यू है वो पहले कभी विकेट कीपर रह चुके हैं, वे कोच के पद के लिए उपयुक्त हैं। वही कोच यानी कि जो पहले विकेट कीपर रह चुके हैं वही कोच के पद के लिए साथियों होंगे एक तरीके से। तो यहां पर साथियों अगर बात करते हैं, बोर्ड के प्रमुख मानते हैं कि पूर्व विकेट कीपर कोच के लिए सबसे अच्छा विकल्प है, तो इसलिए बिल्कुल मानते हैं जो पहले विकेट कीपर हैं, ठीक है ना, यानी कि जो पहले विकेट कीपर रह चुके हैं वही कोच के लिए अच्छा प्रदर्शन करेंगे, तो ये बात बिल्कुल सही है। उसके बाद कहा गया पूर्व विकेट कीपरों के पास पिच पर अधिक अनुभव है, तो ये बात भी बिल्कुल सही है, तभी तो ऐसा कहा जा रहा है। तो मैं कहूंगा यहां पर दोनों निष्कर्ष आपके सही हो जाएंगे और यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है, कथन आपके सामने है और धारणाएं आपके सामने। कथन को पहले अच्छे से समझ लीजिए साथियों। कथन में कहा गया है कि एक साक्षात्कारकर्ता रिज्यूम पढ़ने के बाद, यानी कि जो इंटरव्यू लेता है साक्षात्कारकर्ता, वो वो रिज्यूम पढ़ने के बाद सीधे उम्मीदवार से उच्च स्तरीय प्रश्न पूछने लगता है, यानी कि हाई लेवल के क्वेश्चन साथियों यहां पर पूछने लगता है। तो कौन सी धारणा इसमें से निहित है? उम्मीदवार को विषय का सामान्य ज्ञान अच्छी तरह है, कौन से विषय का कुछ नहीं पता हमें इसके बारे में। साक्षात्कार उम्मीद करता है कि उम्मीदवार को इस विषय पर उन्नत ज्ञान है, तो मैं ये कहूंगा साथियों जिस जिस हाई लेवल के वो क्वेश्चन पूछ रहा है जिस विषय से संबंधित, ठीक है ना, यानी कि देखिए उम्मीदवार को विषय का सामान्य सामान्य ज्ञान अच्छी तरह है, ठीक है ना, या साक्षात्कार उम्मीद करता है कि साक्षात्कार ये उम्मीद करता है जो इंटरव्यू ले रहा है कि उम्मीदवार को इस विषय पर उन्नत ज्ञान हो। तो ये देखिए ये हमें नहीं पता है कि कौन से विषय की बात चल रही है, विषय का सामान्य ज्ञान अच्छी तरह है, ठीक है ना, तो कौन सा साथी हो सकता है? ये वाला तो साथियों सही लग रहा है, यानी कि इस इंटरव्यूअर की अगर बात करते हैं जो उसने हाई लेवल के प्रश्न पूछ रहा है, उसने रिज्यूम देखा और उसने रिज्यूम को समझकर ये जाना कि अरे इसके मान लीजिए हिस्ट्री में ये तो नाइन्टी नाइन परसेंट ला रहा है, ये ज्योग्राफी में पचानवे परसेंट ला रहा है, तो उससे ज्योग्राफी के सवाल पूछे जाए, तो जाहिर सी बात है कि उस विषय का उसको अच्छा सामान्य ज्ञान होगा, बिल्कुल सही बात है। साक्षात्कार ये उम्मीद करता है, अच्छा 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 एक सेकेंड, अब यहां पर यह चीज कह दी गई है, जरूरी थोड़ी ना साथियों मैं कह सकता हूं, ये उम्मीद वाला ज्यादा सही लग रहा है, क्योंकि साक्षात्कार ये उम्मीद, क्योंकि जो नंबर अगर अच्छे पाएगा जरूरी थोड़ी ना कि उसको ज्ञान भी हो, जरूरी नहीं साथियों, क्या पता फेक डिग्री वो लाया हो, ठीक है ना। तो उम्मीद करता है वो साक्षात्कार के उम्मीदवार को इस विषय का, जिस विषय में लिखे हैं 99%, उस विषय में उसको उन्नत ज्ञान होगा। तो मेरे हिसाब से ये वाला सही हो जाएगा और यही आपका सही जवाब हो जाएगा, आंसर आपका जाएगा डी के साथ। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर है, पूछा जा रहा है जिस प्रकार लीलन जैसे कपड़े से संबंधित, यानी कि लीलन जो होता है ना, लीलन आपने भी सुना होगा, लीलन का कपड़ा, लीलन वो कपड़े का संबंध होता है, उसी प्रकार सोना किससे संबंधित है, तो सोना एक धातु होता है। तो कुल मिला के आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अगला सवाल देखिए आपकी स्क्रीन पर है, देखिए साथियों और मुझे बताइए कि आपका यहां पर सही जवाब क्या हो सकता है। ये कॉन्सेप्ट की अगर बात करते हैं साथियों, ये बहुत शानदार क्वेश्चन है। क्या अगर बात करते हैं साथियों ये क्वेश्चन की, तो ये क्वेश्चन साथियों बहुत आपका शानदार है और ये कॉन्सेप्ट से सवाल आपसे एग्जाम में पूछा ही पूछा जाएगा। अब यहां पर आप लोग देखकर बताइए कि आंसर आपका क्या हो सकता है। देखिए एक निश्चित कोड भाषा में लिखा हुआ है कि पिन टिन फिन का मतलब क्या है, डिलीशियस रेड फूड है। उसके बाद लिखा हुआ है ये अलग है, ये अलग, टाई डिप सिग का मतलब क्या है? ब्यूटीफुल येलो रोज, बिल्कुल। सिग पेन फिन का मतलब क्या है? रोज एंड फूड। तो कह रहे हैं कि फूड का मतलब आपसे पूछा जा रहा है। क्या आपसे पूछा जा रहा है साथियों? अगर बात करते हैं यहां पर किसका मतलब आपसे पूछा जा रहा है, आपसे जो मतलब पूछा जा रहा है वो फूड का मतलब पूछा जा रहा है। तो फूड, अब आप देखिए फूड कहां कहां पर लिखा हुआ है। एक तो अगर बात करें साथियों फूड यहां पर लिखा हुआ है, तो फूड का कोड क्या होगा? फूड का कोड या हो सकता हो पिन हो, या तो टिन हो, या तो फिन हो, फूड का कोड। और उसके बाद फूड कहीं पर लिखा, इसमें लिखा है, नहीं लिखा गया है। सिन रोज एंड फूड, एक फूड साथियों यहां पर लिखा हुआ है, यानी कि हो सकता हो फूड का कोड सिग पेन फिन हो। तो मैं ये कहूंगा साथियों इसमें से जो शब्द सेम होगा और इसमें जो शब्द सेम होगा, यानी कि इनमें इनमें से जो शब्द सेम होगा वही आपका क्या होगा, फूड का कोड होगा। अब देखिए पिन यहां पर लिखा हुआ, पिन यहां पर लिखा हुआ है, नहीं लिखा हुआ है तो साथियों ये आंसर नहीं हो सकता। टिन लिखा है क्या, टिन यहां पर लिखा हुआ नहीं लिखा है तो ये आंसर नहीं हो सकता, यानी कि फूड का कोड नहीं हो सकता। फिन यहां पर लिखा हुआ है और फिन यहां पर भी लिखा हुआ है, तो मैं कह सकता हूं कि फूड फूड यहां पर भी वहां पर भी, तो फूड का कोड जो होगा वो फिन होगा। अब देखिए फिन क्या कहीं ऑप्शन में है, तो मैं कहूंगा बिल्कुल ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर सी वाले में, और यही आपका क्या होगा, यही आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है साथियों आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए राइट आंसर क्या है। अभी साथियों मैथ के क्वेश्चंस को भी हम लोग देखेंगे और बहुत शानदार शानदार सभी मैथ के क्वेश्चंस होंगे। यहां पर अगर बात करते हैं साथियों, कहा गया है कि क्यू से 35 मीटर उत्तर पश्चिम दिशा में पी है, तो क्यू मान लेते हैं साथियों यहां पर है। अब क्यू का उत्तर पश्चिम की, उत्तर पश्चिम किधर होगा, तो मैं कह सकता हूं साथियों क्यू का उत्तर पश्चिम किधर होगा, क्यू का उत्तर पश्चिम साथियों इधर होगा, यानी कि इधर क्या है, इधर पी है। उसके बाद कह रहे हैं कि क्यू से 35 मीटर उत्तर पूरब में आर है, तो क्यू साथियों ये क्या है, क्यू का अगर बात करें उत्तर पूरब किधर होगा, उत्तर पूरब साथियों इधर होगा, यानी कि इधर को क्या है, इधर आर है। ये दोनों 35-35 मीटर की दूरी पर है, कोई दिक्कत नहीं है। कहने के पी से, यानी कि पी से आर की दिशा क्या है, तो पी से आर की दिशा क्या है, अरे ये दिशा आपकी पूर्व ही तो कहलाई जाती है, तो मैं कह सकता हूं पूर्व आपका क्या होगा, पूर्व आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा और यही आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखिए आपसे पूछा जा रहा है यहां पर कि पुरस्कार प्राप्त करते हुए एक आदमी की ओर इशारा करते हुए सनी ने कहा, आप खुद को साथियों सनी मान लीजिए और आप एक पुरस्कार है वो प्राप्त कर रहा है, आप उसकी तरफ इशारा करते हुए कह रहे हैं कि वह मेरे चाचा की बेटी का भाई। अरे भाई चाचा की बेटी का भाई आपका कौन होगा, कज चचेरा भाई होगा, और चचेरा भाई को क्या कहा जाता है, कजिन कहा जाता है। इसलिए आंसर अगर आपका है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है, तो अब यहां पर अगर बात करें साथियों, अब आपको यह बताना है, क्या आपको बताना है मैं आपको समझा देता हूं कि कौन सा संबंध को सही तरीके से साथियों यहां पर दर्शा रहा है। देखिए यहां पर अगर बात करें, ये एबीसी जो लिखा हुआ है, पर्वत शहर कागज, ठीक है ना, एबीसी जो लिखा हुआ है यहां पर आपको बताना है, ठीक है, पर्वत शहर कागज को अगर आप इस ढंग से लगाएंगे तो आप कैसे लगाएंगे। मान लीजिए पर्वत आपका ये हो गया, शहर आपका ये हो गया, क्योंकि पर्वत शहर का कोई संबंध नहीं है, कागज ये आपका अलग हो गया। तो ऐसा एक ऑप्शन देखिए जिसमें ये अलग अलग बन रहे हो, तो मैं कहूंगा एक ऐसा ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, सी आपको लगाना है। चलिए अगला सवाल देखिए आपके स्क्रीन पर है साथियों। अब यहां पर अगर बात करें आपके सामने कौन सा विषय शुरू हो चुका है, मैथ आपके सामने यहां पर शुरू हो चुकी है। तो जैसे सवाल आ रहे हैं शिफ्ट्स में वैसे सवाल मैं आपको करवाने वाला हूं मैथ के, और टॉप क्वेश्चन मैं आपको यहां पर करवाऊंगा। चलिए देखिए यहां पर अगर बात करें सुमन, साक्षी और यहां पर मैं, मैं कोई लड़का है मान लीजिए, मयंक मान लीजिए, अच्छा ये इधर को लग गया, ठीक है, ठीक है ना, मयंक यहां पर लिखा है। तो सुमन, साक्षी और मयंक एक साझेदारी करते हैं। सुमन, अच्छा तीन लोग हैं ना, तो तीनों के एक बार नाम आप लोग लिख लीजिए, कौन कौन है यहां पर, सुमन है, और कौन है, साक्षी है, और कौन है साथियों यहां पर मयंक है। तो ये तीनों लोग एक तरीके से साझेदारी करते हैं साथियों, पार्टनरशिप है। अब देखिए कहने के सुमन साक्षी से पांच गुना और साक्षी मयंक से के निवेश का तीन बटे पांच भाग निवेश करती है और वर्ष के अंत में कुल तेईस हजार रुपए का लाभ होता है, तो साक्षी का लाभ कितना है? अगर ऐसा आपसे सवाल साथियों पूछा जाए तो आप कैसे करेंगे? देखिए सुमन साक्षी से पांच गुना, सुमन साक्षी से पांच गुना ज्यादा निवेश करती है, अगर साक्षी एक निवेश करेगी तो ये पांच गुना निवेश करेगी। उसके बाद कह रहे हैं कि साथियों के साक्षी मयंक के निवेश का तीन बटे पांच भाग निवेश करते, इसका मतलब आपको पता है? अगर इसका मतलब आपको पता चल जाए तो आप सवाल कर डालेंगे। सुमन साक्षी के निवेश का तीन बटे पांच भाग निवेश करती है, यानी कि साक्षी और मयंक का अनुपात यहां पर दे दिया गया है, क्या है साथियों, तीन बटे पांच है, यानी कि साक्षी अगर तीन रुपए निवेश करेगी तो मयंक पांच रुपए निवेश करेगा। तो मैं कह सकता हूं साक्षी अगर तीन एक्स निवेश करेगी, ठीक है ना, या मान लेते तीन निवेश करेगी तो ये मयंक कितना करेगा, पांच निवेश करेगा। अच्छा अब यहां पर कहा गया था कि सुमन साक्षी से पांच गुना ज्यादा निवेश करती है, यानी कि सुमन साक्षी से पांच गुना निवेश करती है तो तीन का पांच गुना क्या होगा, पंद्रह होगा। यानी कि अब हमें यह पता चल गया है कि ये तीनों लोग किस किस अनुपात में अपना पैसा लगाते हैं। आपको दिया गया है कुल लाभ दिया गया है। अब पता क्या होगा, देखिए ये जिस जिस अनुपात में अपना पैसा लगाते हैं उस अनुपात में ही इनको लाभ प्राप्त होगा। तो अगर मान लेते हैं साथियों इनको पंद्रह लाभ प्राप्त हुआ, इनको तीन लाभ प्राप्त हुआ, इनको पांच लाभ प्राप्त हुआ, क्योंकि इसने अपना पैसा भी तो ज्यादा लगाया था। तो मैं कह सकता हूं साक्षी का लाभ आपसे पूछा जा रहा है, देखिए टोटल लाभ है तीस तेईस हजार, इसमें से साक्षी का लाभ हुआ है साथियों तीन, तो यहां पर तीन लिखेंगे और नीचे ये तीनों का योग आ जाएगा, कितना हो जाएगा साथियों, पांच तीन अट्ठारह, पांच तेईस आ जाएगा, यानी कि तेईस आ जाएगा। तेईस से कम तेईस से कम तेईस, यानी कि एक हजार यहां पर हो गया और गुणा आपका ये तीन हो गया। तो मैं कह सकता हूं कि तीन हजार किसका प्रॉफिट है, साक्षी का प्रॉफिट है। तो तीन हजार किस ऑप्शन में है साथियों, ऑप्शन नंबर बी में। तो जिनका भी आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर बी के साथ मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर है। अब उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग बताने की कोशिश कीजिए। कहने के एक पाइप एक टंकी को बीस मिनट में भर सकता है, लेकिन एक निकासी पाइप, निकासी पाइप जो कि पानी को निकाल रहा है, वो 28 मिनट में पाइप को खाली कर देता है। यानी कि एक पाइप ए है जो कि भर रहा है, एक पाइप बी है जो कि खाली कर रहा है। भरने वाले के लिए प्लस, खाली करने वाले के लिए साथियों माइनस। तो ए जो साथियों भर रहा है ना वो 20 मिनट में भर रहा है और बी की अगर बात करते हैं जो खाली कर रहा है वो 28 मिनट में खाली कर रहा है। चलिए, जब दोनों पाइप खोल दिए जाते हैं तो टंकी कितने समय में भर जाती है। हम ये चीज करने के बाद हमेशा एक ऐसा नंबर लेते हैं जो कि 20 से भी कट सके, 28 से भी कट सके। अगर आप ना निकाल पाओ ना तो इनका एलसीएम आप निकाल लो, आपको वो संख्या मिल जाएगी। 2 से कट कीजिए 10 आया, 14 आया, 2 से कट कीजिए 5 आया, 7 आया। अब 5 को काटने के लिए 5 और 7 को काटने के लिए साथियों 7, तो 7 पंजे 35 और 35 चौक कितने हो जाएंगे, 140 हो जाएंगे, ठीक है ना। तो कुल मिला के अगर बात करें 20 सत्ते कितना होता है, 140 होता है। 28 की अगर बात करते हैं साथियों कितना आ जाएगा, जरा देखिए एक बार, 140 बटे 28, तो 7 चौक 28, यहां पर 20 आ गया, 4 पंजे यानी कि 5 यहां पर आ जाएगा। यानी कि इसका मतलब ये हुआ, ये नंबर क्या है, ये है टोटल काम, यानी कि इतना पानी भरा गया है, टोटल पानी ये है, एक ड्रम में इतना पानी भरा गया 140। ये क्या है, ये ए एक घंटे में अगर बात करते हैं या एक मिनट में अगर बात करते हैं, क्योंकि यहां पर मिनट लिखा हो घंटे नहीं, एक मिनट में 7 लीटर पानी भर रहा है और बी एक मिनट में 5 लीटर पानी खाली कर देता है। मैं कह सकता हूं कि एक मिनट में सिर्फ और सिर्फ 2 लीटर ही पानी भरा जा रहा है, ठीक है ना। एक मिनट में साथियों 2 लीटर पानी भरा जा रहा है। अब देखिए मैंने आपको बताया 140 लीटर टोटल पानी है और एक मिनट में 2 लीटर पानी भरा जा रहा है, क्योंकि 7 भर रहा है तो ये 5 खाली कर दे रहा है, तो 2 ही तो भरा गया। तो साथियों एक, एक मिनट में अगर 2 लीटर पानी भर रहा है और 140 लीटर पानी भरना हो तो टोटल कितने मिनट लगेंगे, मैं कहूंगा 70 मिनट लगेंगे। तो टंकी कितने समय में भर जाएगी, 70 मिनट में भर जाएगी। इसलिए आंसर आपका जो जाएगा वो ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा और जिनका आंसर यहां पर डी है मैं कहूंगा बिल्कुल करेक्ट आपका आंसर है। चलिए भाई उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का सवाल है आपकी स्क्रीन पर। उसके बाद देखिए अर्धवार्षिक रूप से चक्रवृद्धि ब्याज से अस्सी हजार रुपए दो वर्ष बाद 20% की वार्षिक दर से कितने रुपए हो जाएंगे, आपसे पूछा जा रहा है कितने रुपए हो जाएंगे, यानी कि मिश्रधन आपसे पूछा जा रहा है। क्या साथियों पूछा जा रहा है, मिश्रधन आपसे पूछा जा रहा है। यानी कि यहां पर अगर बात करें कौन सा सूत्र, देखिए पहली बात तो आप लोग ये ध्यान रखेंगे, मैं आपको समझा देता हूं यहां पर, एक सेकंड रुकिए। यहां पर अगर साथियों बात करते हैं, यहां पर एक बात कही गई है कि अर्धवार्षिक, जब भी अर्धवार्षिक लिखा हो और वर्ष दे रखा हो साथियों, यानी कि वर्ष कितना दे रखा है, समय दे रखा है साथियों 2 वर्ष, यानी कि मैं इसको कह सकता हूं अब अर्धवार्षिक कहा गया है ना तो छमाही के रूप में हम करेंगे, यानी कि इसमें से कितनी छमाहियां निकलेंगी, 4 छमाहियां निकलेंगी, ठीक है ना। 2 वर्ष में से कितनी छमाही निकलेगी, 4 निकलेगी। और जब भी कहा जाएगा अर्धवार्षिक और जो दर दी जाएगी उसको आप 2 से भाग करेंगे, ठीक है ना। यानी कि अगर आर की बात करते हैं तो 20 बटे दो यानी कि दस प्रतिशत आ जाएगा। यानी कि अब आपके पास अगर ए, समय की बात करते हैं तो चार है, अगर दर की बात करते हैं साथियों तो दस परसेंट है, ठीक है ना। और अगर बात करते हैं साथियों मूलधन यानी कि पी की तो कितना है साथियों, अस्सी हजार यहां पर है। आपसे ए का मान पूछा जा रहा है तो सूत्र तो आपको पता होगा, ए बराबर बी, ए बराबर पी वन बटे, ठीक है ना, one plus R by hundred की पावर टी। अब यहां पर अगर बात करें ए तो आपसे ज्ञात किया जा रहा है तो पी कितना है साथियों, पी आपका अस्सी हजार हो जाएगा, ठीक है। वन प्लस आर कितना है आपका, दस परसेंट है, अभी हमने निकाला दस बटे यहाँ पर सौ आ जाएगा। और यहाँ पर क्या होगा, टी जो कि चार है, चार छमाही तो चार यहाँ पर आ जाएगा। अब देखिए इस जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। अगला स्टेप की अगर बात करते हैं, जीरो से जीरो कट गया तो साथियों क्या हो जाएगा, दस एक आपका कितना हो जाएगा, अगर यहां पर बात करें दस एक आपका हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह, ठीक है ना, दस एक, दस एकम दस और एक ग्यारह, ग्यारह बटे दस यहां पर हो जाएगा। यानी कि अब आपका हो गया ये अस्सी हजार और दस बटे ग्यारह की पावर चार है, तो इसको एक काम करो साथियों, दस बटे, ठीक है ना, ग्यारह बटे दस गुणा ग्यारह बटे दस गुणा ग्यारह बटे दस गुणा ग्यारह बटे दस, इसको चार बार लिख लो। अरे यहाँ पर क्या है, जीरो जीरो कैंसिल हुआ, दस एकम दस, दस और ग्यारह, ग्यारह बटे दस तो हुआ, चार पावर लगी तो चार बार लिख ली। अब देखिए चार जीरो आप यहाँ पर देख रहे हैं और चार जीरो आप यहाँ पर देख रहे हैं, दोनों से दोनों कैंसिल हो गए। अब आपको क्या करना है साथियों, अब आपको एक काम करना है, क्या इनकी बस आपको गुणा कराना है, क्या इनकी आपको साथियों क्या कराना है, गुणा कराना है। देखिए अब यहां पर अगर बात करते हैं क्या, अब आपको गुणा किसकी कराना, मैं आपको बता देता हूं, आठ गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह गुणा ग्यारह इसकी कराना है। देखिए ग्यारह गुणा ग्यारह कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। ग्यारह गुणा ग्यारह कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। तो पहले तो साथियों एक सौ इक्कीस की एक सौ इक्कीस से गुणा जब आप कराएंगे तो कितना आ जाएगा, इतना आ जाएगा, और फिर आपका दो चार दो आ जाएगा, और फिर आपका कितना आ जाएगा, फिर आपका एक दो एक आ जाएगा। इसको जो करिए जरा, एक चार छः चार एक। अब इसकी गुणा पता किससे करा दीजिए, आठ से करा दीजिए। ये आपका यहाँ पर आठ लिख दिया मैंने, आठ एकम आठ, चार अट्ठे बत्तीस हो जाएगा, छह चंग छत्तीस, छह सत्ते बयालीस, छह अट्ठे अड़तालीस, और तीन कितना हो जाएगा, इक्यावन हो जाएगा, ठीक है ना। आठ चौक आपका बत्तीस, बत्तीस और पाँच सैंतीस हो जाएगा, आठ एकम आठ और तीन आपका ग्यारह हो जाएगा। यानी कि अगर बात करते एक लाख पंद्रह हजार, ठीक है ना, एक लाख सॉरी एक लाख सत्रह हजार एक सौ अट्ठाईस कहां पर लिखा हुआ है, मैं कहूंगा ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है। तो यही आपका क्या होगा, यही आपका साथियों बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता भाई। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए साथियों उसके बाद देखिए अगला सवाल है आपकी स्क्रीन पर, देखिए और मुझे बताइए आपका राइट आंसर क्या है। देखिए एक उस त्रिभुज का क्षेत्रफल आपसे कह रहे हैं ज्ञात करने को जिसकी भुजाएं 5 सेंटीमीटर, 12 सेंटीमीटर और 13 सेंटीमीटर। अब हमें नहीं पता है साथियों कैसे क्या यहाँ पर भुजा के बारे में एक तरीके से बताया गया है, तो हम मान लेते हैं साथियों एक त्रिभुज हमारे पास ये है, ठीक है। वैसे तो अगर त्रिभुज का क्षेत्रफल की अगर बात करते हैं ना साथियों, देखिए एक बटे दो क्या, ठीक है ना, लंब गुणा आधार हो जाएगा, लंब गुणा आधार हो जाएगा। लेकिन अभी हमें पता ही नहीं है कि लंब कौन सा है, आधार कौन सा है। तो मान लेते हैं साथियों ये आपका कर्ण हो गया, ये आपका साथियों क्या एक तरीके से अगर बात करें साथियों यहां पर ठीक है, तो लंब और उसका साथियों खेल है साथ। देखिए यहाँ पर अगर साथियों हम लोग बात करते हैं क्या, अगर बात करें साथियों ये आपका जो लंब है ना, लंब साथियों अगर पाँच मान ले या आधार साथियों बारह मान ले और साथियों कर्ण क्या मान ले तेरह मान ले, तो एक सूत्र आपने सुना होगा, कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार का स्क्वायर प्लस किसका स्क्वायर साथियों, लंब का स्क्वायर। तो अगर तेरह का स्क्वायर करेंगे तो एक सौ उनहत्तर आ जाएगा बराबर इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, यानी कि ये एक सौ चौवालीस हो जाएगा और ये आपका पच्चीस हो जाएगा। कि इन दोनों को जोड़ पर एक सौ उनहत्तर आता है तो मैं कहूंगा बिल्कुल एक सौ उनहत्तर ही आता है, यानी कि एक बटे दो। अब साथियों सूत्र लगा लीजिए, त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र एक बटे दो गुणा लंब गुणा आधार। तो साथियों लंब कितना है यहाँ पर अगर बात करें पांच है और आधार कितना है बारह है, तो मैं कहूंगा दो एकम दो, दो छंग आपका बारह होगा, छह पंजे कितना हो जाएगा तीस हो जाएगा, यानी कि उस क्षेत्रफल, उसका त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना निकलेगा तीस वर्ग सेंटीमीटर निकलेगा, यानी कि आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों इस लास्ट क्वेश्चन को देखिए, ये क्वेश्चन एक बहुत शानदार एक तरीके से आपका कॉन्सेप्ट है, बहुत शानदार एक तरीके से कॉन्सेप्ट है। देखिए यहां पर अगर बात करें मलिका और रानी के पास कुल दो सौ सत्ताईस रुपए हैं, ठीक है, रानी और तमाली के पास कुल दो सौ तिहत्तर रुपए हैं और तमाली और मलिका के पास कुल मिला के दो सौ अस्सी रुपए हैं। तो कहने के मलिका के पास कितने रुपए होंगे। अब देखिए जो जो यहां पर कहा गया है ना साथियों, मलिका, ठीक है, मलिका के लिए मान लीजिए एम लिख लेते हैं और रानी के लिए आर लिख लेते हैं। तो मलिका और रानी के लिए पास कितने पैसे हैं, दो सौ सत्ताईस रुपए हैं। उसके बाद कहने के रानी और तमाली के पास, क्या रानी और तमाली के लिए टी हो गया, इनके पास दो सौ तिहत्तर रुपए हैं। एक सेकेंड, दो सौ तिहत्तर कैसे लिखेंगे भाई, दो सौ तिहत्तर तो आप कैसे लिखेंगे, दो सात, ठीक है, हाँ दो सौ तिहत्तर आपका ये मैंने लिख लिया। उसके बाद क्या यहां पर कहा जा रहा है, उसके बाद साथियों यहां पर कहा जा रहा है कि तमाली और मलिका के पास, तमाली और प्लस मलिका के पास कितने रुपए हैं, दो सौ अस्सी रुपए हैं। चलिए अब आप एक चीज यहां पर ध्यान लिख, आप एक काम करिए, आप निकाल लीजिए मलिका, रानी और तमाली के पास कुल मिला के कितने रुपए हैं। ये आप पता कैसे निकालेंगे, ये आप निकालेंगे, मैं आपको बता, देखिए हर इंसान दो दो है, मलिका यहां पर है, मलिका यहां पर है, रानी यहां पर है, रानी यहां पर है, ठीक है ना, तमाली यहां पर है, तमाली यहां पर। तो मैं कह सकता हूं साथियों दो और ब्रैकेट में लिख लेता हूं साथियों क्या, मलिका प्लस रानी प्लस तमाली। अरे भाई दो दो बार है ना सब क्या, तो मैंने दो के गुणा लगा दिया और ऐसे लिख दिया। अब इनका क्या करो, इनको सबको जोड़कर यहां लिख लो, यानी कि सात तीन दस, दस का जीरो हासिल लगा एक, ये आपका दस हो गया <coughs> और आपका ये अट्ठारह हो गया। उसी प्रकार यहां पर अगर बात करिए आपका सात हो गया। अब अगर बात करें अगला स्टेप साथियों क्या है, मलिका प्लस रानी प्लस तमाली बराबर इनकी जो आय है ना, पता क्या करेंगे, इस दो की भाग इससे करा देंगे, ठीक है। तो कितना आ जाएगा साथियों, दो एकम दो, दो तीन छह और दो नीम अट्ठारह जीरो, यानी कि इन तो इन तीनों के पास कितने रुपए हैं अगर बात करते हैं, तीन सौ नब्बे रुपए हैं। तो जब इन तीनों के पास तीन सौ नब्बे रुपए हैं तो मैं कहूंगा मलिका के पास कितने रुपए हैं, मलिका यहां पर है। तो एक काम करो साथियों, इसमें से रानी और तमाली के पैसे घटा दो, हमें मलिका के पैसे मिल जाएंगे। तो रानी और तमाली कहां पर लिखा हुआ है, रानी तमालिका के पास दो सौ तिहत्तर रुपए हैं, तो दो सौ तिहत्तर इसमें से घटा दो, हमें मलिका के पैसे मिल जाएंगे। क्योंकि इसमें पूछा गया मलिका के पास कितने पैसे हैं, तो यहां पर साथियों सात आ जाएगा, यहां पर एक आ जाएगा, यहां पर एक आ जाएगा, यानी कि मैं कह सकता हूं मलिका के पास कितने रुपए हैं, एक सौ सत्रह रुपए हैं। तो एक सौ सत्रह आपका बिल्कुल सही और सटीक जवाब हो जाता है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। तो ये क्लास आपको साथियों कैसी लगी एक बार कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बताइएगा, और जिस PDF का साथियों मैंने जिक्र किया था वो PDF आप लोग जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम से पहले पहले साथियों एक तरीके से सरसरी निगाहों से अगर आप देखकर चले जाते हैं उन दस मॉडल पेपर को और यूपी करंट अफेयर को, यूपी GK को, तो एग्जाम में आपके वो ताबड़तोड़ तरीके से साथियों सिलेक्शन कराएंगी। सिर्फ पैंतालीस रुपए में PDF आपको दी जा रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है व्हाट्सएप पर PDF प्राप्त करने का, उस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो हमारे व्हाट्सएप पर आ जाएंगे, वहां पर आपको एक क्यूआर कोड दिया जाएगा, क्यूआर कोड पर पैंतालीस का पेमेंट करके स्क्रीनशॉट देंगे तो आपको PDF साथियों भेज दी जाएगी, ठीक है ना। उसके अलावा आप क्या करेंगे, पिछले सात, देखिए जितना भी आपके पास समय बचा है, पिछले सात दिन की अगर आप क्लासेस देख लेते हैं तो मेरा मानना है कि सिलेक्शन तो आपका साथियों हो जाएगा हर हालत में। तो डिस्क्रिप्शन में एक ग्रुप है, Whatsapp Group है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। पिछले सात दिन की उसमें आपको सारी क्लासेस मिल जाएंगी। क्या सारी क्लासेस मिल जाएंगी? और इस वीडियो को साथियों लाइक कर दीजिए और वीडियो को अपने मित्रों के साथ शेयर करके चैनल को साथियों जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।